आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है टीकमगढ़ जिले की चिट्ठी, आलेख भवन जैन, वाचन स्वर दीपा सिंह। टीकमगढ़ जिले में स्वतंत्रता दिवस पूरे उत्साह के साथ मनाया जाएगा। इसके लिए प्रशासनिक स्तर पर पूरी तैयारियाँ कर ली गई हैं। शासकीय भवनों, इमारतों में आकर्षक ढंग से बिजली की सजावट की गई है। मुख्य समारोह पुलिस परेड पर आयोजित होगा, जहाँ मुख्य अतिथि कलेक्टर द्वारा परेड की सलामी ली जाएगी और स्कूली बच्चों द्वारा देशभक्ति से ओतप्रोत रंगारंग कार्यक्रमों की प्रस्तुति होगी। टीकमगढ़ जिले में हर घर तिरंगा अभियान चलाया जा रहा है, जो पंद्रह अगस्त तक चलेगा। टीकमगढ़ में आयोजित रक्षाबंधन और श्रावण उत्सव में मुख्यमंत्री डॉ मोहन यादव शामिल हुए। कार्यक्रम के दौरान उन्होंने विभिन्न योजनाओं के हितग्राहियों को तीन करोड़ छत्तीस लाख दो सौ बासठ रूपये आजीविका मिशन से एक सौ चौरासी स्व सहायता समूहों को तीन करोड़ बारह लाख रूपये के स्वीकृति पत्र प्रदान किए। इस दौरान उनके साथ केंद्रीय सामाजिक न्याय अधिकारिता मंत्री डॉ वीरेंद्र कुमार भी थे। टीकमगढ़ जिले में गौचर और सरकारी जमीन पर से अतिक्रमण हटाए जाने के लिए अभियान चलाया जा रहा है। जिला मुख्यालय से पांच किलोमीटर दूर स्थित ग्राम माडूमर में गौचर भूमि पर अवैध कब्जे के प्रशासन का बुलडोजर चला, जिसमें करीब 120 एकड़ गौचर और सरकारी जमीन से अतिक्रमण हटाया गया। इसके अलावा मनिकापुरा और महाराजपुर में अतिक्रमण विरोधी मुहिम में सत्तर एकड़ गौचर भूमि को अतिक्रमण भूमि को मुक्त कराया गया। टीकमगढ़ के कृषि विज्ञान केंद्र में पिछले दिनों उनतीसवीं वैज्ञानिक सलाहकार समिति की बैठक आयोजित की गई, जिसमें डॉक्टर वीएस किरार ने एक वर्ष किए गए कृषि विस्तार गतिविधियों के बारे में विस्तार से जानकारी दी। टीकमगढ़ जिले में आयुष विभाग द्वारा आम लोगों के लिए वर्षा ऋतु में बीमारियों से बचाव के लिए घर घर जाकर दवाएँ वितरित की जा रही हैं। विभाग द्वारा जुलाई माह में जिले के तीन हजार आठ सौ सड़सठ परिवार के इक्कीस हजार पैंतालीस सदस्यों को दवाओं का वितरण किया जा चुका है। जिले के चालीस गाँव से होकर बहुप्रतीक्षित केन बेतवा लिंक परियोजना की लिंक नहर गुजरेगी। केन और बेतवा दोनों नदियों के बीच 221 किलोमीटर लंबी लिंक नहर बनाई जाएगी, जो जिले के पलेरा, खरगापुर, जतारा और लिधौरा तहसील के गाँव से होकर निकलेगी। इसका निर्माण एक सौ इकतालीस हेक्टेयर शासकीय और 848 हेक्टेयर निजी भूमि में होगा। इसके लिए भू अर्जन की प्रक्रिया को अंतिम रूप दिया जा रहा है। जिले में सरकारी स्कूलों में विद्यार्थियों को नशे से दूर रखने के लिए प्रहरी क्लब बनाया जाएगा। इसके लिए स्कूल शिक्षा विभाग ने तैयारी कर ली है। जिले के स्कूलों में छठवीं से बारहवीं तक के बच्चों में नशीली दवाओं के सेवन और तस्करी की रोकथाम के लिए प्रहरी क्लब के सदस्य विद्यार्थियों को तंबाकू और अन्य प्रकार के नशीले पदार्थों से होने वाले नुकसान के प्रति जागरूक करेंगे। टीकमगढ़ जिले में राष्ट्रीय पल्स पोलियो अभियान के दौरान तेईस से पच्चीस जून तक शून्य से पांच साल तक के दो लाख से अधिक बच्चों को पोलियो की दवा पिलाई गई। इसके लिए दो हजार चार सौ इकतालीस वैक्सीनेटर और एक सौ तैंतीस पर्यवेक्षकों की ड्यूटी लगाई गई। टीकमगढ़ जिले में प्रधानमंत्री कॉलेज ऑफ एक्सीलेंस शासकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय टीकमगढ़ का उद्घाटन न्याय और अधिकारिता मंत्री डॉ वीरेंद्र कुमार के मुख्य आतिथ्य में हुआ। इस दौरान उन्होंने महाविद्यालय के मुख्य द्वार स्टूडेंट्स को लाने ले जाने के लिए शुरू की गई बस सेवा का फीता काटकर शुभारंभ किया।
जिले की सभी ग्राम पंचायतों का डिजिटलीकरण और ई पंचायतों की स्थापना की जाएगी। ग्राम पंचायतों के डिजिटलीकरण का उद्देश्य पंचायतों की कार्यप्रणाली में सुधार लाना और उन्हें सरल बनाना है। जिले के स्कूलों में यातायात जागरूकता शिविर आयोजित किए जा रहे हैं। जिले में घटित होने वाली सड़क दुर्घटनाओं में दस प्रतिशत की कमी लाने के उद्देश्य से प्रशिक्षण जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है। जिले में विश्व स्तनपान सप्ताह के दौरान जिला अस्पताल में मां का दूध है बच्चों के लिए संपूर्ण आहार विषय पर कार्यशाला आयोजित की गई, जिसमें धात्री महिलाओं को छह माह तक केवल स्तनपान कराने की जानकारी दी गई। डॉक्टर आभा सिंह और डॉक्टर वैभव जैन ने धात्री महिलाओं को बताया कि मां का दूध बच्चों के लिए गुणकारी है। मां के दूध से बच्चों का सर्वांगीण विकास होता है। टीकमगढ़ जिले के शिवधाम कुंडेश्वर में सावन के महीने में सुबह से भक्तों का तांता लग जाता है। विशेषकर सोमवार के दिन यहां भगवान भोलेनाथ के दर्शन और पूजा अर्चना करने बड़ी संख्या में श्रद्धालुओं की भीड़ जुटती है। जिले में राखी की तैयारियां शुरू हो गई हैं और बाजारों में भी रौनक देखी जा रही है। जिले की चिट्ठी समाप्त।